Hello friends, I am back with another video. बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो बहुत सारे आ, मेरे को डीएम्स मिलते हैं इंस्टाग्राम में, टेलीग्राम में, यूट्यूब में भी बहुत सारे कमेंट्स हैं। एंड ये दो मेजर क्वेश्चंस मेरे से बहुत बार पूछा गया है कि क्या हमें ऑप्शंस बाइंग करना चाहिए, सेलिंग करना चाहिए या forex में करें, इक्विटी में करें, किस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करें। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। सेकंड क्वेश्चन, मेरे को क्या स्विंग ट्रेडिंग करनी चाहिए, इंट्राडे करूँ या फिर स्कैल्पिंग करूँ। तो ये दो मेजर क्वेश्चन है जो बार बार पूछे जाते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी ट्रेडिंग जर्नी के लिए, ठीक है। जो एक प्रो ट्रेडर होता है यार, जो एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर होता है, है ना, उसको ये सब चीज़ें वेरी क्लियर होती है ना। He is very clear about it कि उसको किस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करना है, क्या उसको बैंक निफ्टी में करना है, निफ्टी में करना है, forex में करना है, इक्विटीज़ में करना है, किस में करना है, वो वेरी बहुत ज़्यादा क्लियर है। एंड किस टाइम फ्रेम पे करना है, उसको स्विंग ट्रेडिंग कर रहा है, पोजिशनल करता है, क्या करना है, एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बहुत ज़्यादा क्लियर होता है इस चीज़ को लेकर। लेकिन जो एक बिगनर ट्रेडर होता है और जो एक लॉस मेकिंग ट्रेडर होता है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होता है। एंड ये बात बहुत लाजमी है। क्यों? क्योंकि वो प्रॉफिट करना चाह रहा है, वो डेस्परेट है, वो चाहता है भाई किसी ना किसी तरीके से कुछ भी करके मेरे को प्रॉफिट हो जाए, तो हर जगह वो हाथ पाँव मारने की कोशिश करता रहता है। तो इसका आंसर मैं देता हूँ कि आपको किस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करना है ना, आपको कौन से स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग करनी है, क्या आपको फ्यूचर्स ट्रेड करना है, क्या आपको ऑप्शंस बाइंग करना है, सेलिंग करना है, क्या करना है, ठीक है, और किस टाइम फ्रेम पे काम करना है एंड किस इंस्ट्रूमेंट पे काम करना है। तो देखिए यार, इसका आंसर मैं अगर एक आंसर दूं तो उस वो सिर्फ आप डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं ये बोलूँगा तो आप लोग अरे यार तुम हर बात में यही बोलते हो कि आप डिसाइड करिए। तो भाई देखिए, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हर एक इंसान का लाइफस्टाइल अलग होता है, ठीक है। आप ठीक है, आप हर इंसान ट्रेडिंग करना चाह रहा है, लेकिन सबका लाइफस्टाइल अलग है, सबकी अपनी जर्नी है, सबका शेड्यूल अलग होता है। और हमको किस टाइप का ऑफ ट्रेडिंग करना है, क्या हमको स्विंग करना है, स्कैल्पिंग करना है, ट्रेडिंग करना है, ये डिपेंड करता है कि भाई आप अपने दिन में करते क्या हैं। क्या आप एक स्टूडेंट हैं, क्या आप पूरा मार्केट आवर्स में खाली बैठ सकते हैं, या फिर आप ऑफिस गोअर हैं, आप जॉब करते हैं, आप शिफ्ट में काम करते हैं, क्या करते हैं, उसके हिसाब से डिसाइड होगा ना कि आपको कौन से स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग करना है और किस इंस्ट्रूमेंट में काम करना है। एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, सीधी सी बात है। मान लेते हैं आप नाइन टू फाइव जॉब करने वाले इंसान हैं और आपको ऑफिस में कुछ भी टाइम नहीं मिलता है, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप मार्केट देखें एंड आप स्कैल्पिंग करें, आप इंट्राडे ट्रेडिंग करें। ये दो तो आपके लिए ऑप्शंस बचता ही नहीं है। इंडियन मार्केट की बात कर रहा हूँ, इंडियन मार्केट तो नाइन टू थ्री ओपन रहने वाला है ना, थ्री थर्टी। तो भाई आप अगर आप नाइन टू फाइव जॉब कर रहे हैं, बिजी हैं अपने जॉब में, आप कैसे ये काम कर सकते हैं? एंड मोस्टली जो जॉब करता है वो इसी टाइम फ्रेम पे करने वाला है, ठीक है। तो आप तो इंडियन मार्केट में काम नहीं कर सकते, that too intraday and scalping, ठीक है। तो आपके लिए ऑप्शन सही है नहीं। आपके लिए ऑप्शंस क्या बचता है फिर आपको अगर करना है तो फिर आपके लिए ऑप्शंस बचता है स्विंग ट्रेडिंग करना। लेकिन अगर आपको फिर भी स्कैल्पिंग करना ही है, आपको इंट्राडे करना ही है, जल्दी से क्विक रिटर्न्स चाहिए, then you can go to crypto market, forex market, आप इस साइड शिफ्ट कर सकते हैं।
सिमिलरली सेम एग्जाम्पल और किसी के लिए हो सकता है कि भाई ठीक है, मान लेते हैं आप स्टूडेंट हैं, ठीक है, कई सारे स्टूडेंट लोग आजकल ट्रेडिंग करना चाहते हैं, ठीक है भाई स्टूडेंट है, आपके पास टाइम है क्योंकि कॉलेज में आपको टाइम मिल सकता है, लेकिन क्या आपके पास उतने मनी है, क्या आपके पास पैसे हैं किसी पर्टिकुलर स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग करने के लिए? अगर आप मान लीजिए कैश मार्केट में स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं, हो सकता है कई लोग डिसाइड करेंगे चलो भाई मैं कैश में स्विंग ट्रेडिंग करता हूँ, तो भाई अगर मान लो आपके पास एक लाख या दो लाख कैपिटल लेकर आए हो, आप कैश में एक महीने में कितना रिटर्न निकाल पाओगे? अगर एक महीने में आप दस परसेंट भी रिटर्न निकाल रहे हो तो बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है, बहुत ज़्यादा हाई रिटर्न है। आप देख लीजिए स्विंग ट्रेडिंग में आप बोलोगे मैं मंथली टेन परसेंट निकालूंगा तो it's a big deal actually, और आपके पास सिर्फ एक लाख रुपए हैं तो आप महीने का दस हज़ार निकालूंगा बोल रहे हैं, हर महीने तो प्रॉफिट होगा नहीं। तो क्या दस हज़ार का अमाउंट उतना बड़ा है कि आप उसको करना चाहेंगे? नहीं ना। इसलिए बोल रहा हूँ कि कौन से स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग हमको करना है, स्विंग ट्रेडिंग करना है, कैश मार्केट में करना है, ऑप्शंस बाइंग करना है, सेलिंग करता है, ये चीज़ डिपेंड करता है आपके रूटीन पे, आपके पर्सनालिटी पे और आपका कितना आपको टाइम अलाउ करता है उस पर। रूटीन इन द सेंस आप क्या करते हैं भाई, आप पूरे दिन में क्या करने वाले हैं। अगर आप ऑफिस जाने वाले हैं, आप बिजी हैं, आप ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, आप स्कैल्पिंग इंटरडे के बारे में सोच भी नहीं सकते हो, पॉसिबल ही नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है। भूल जाइए, अगर आपका ऐसा शेड्यूल है, आप कहीं जॉब वॉब करते हैं, आप भूल जाइए आपकी स्कैल्पिंग कर पाएंगे इंडियन मार्केट में। आपको क्रिप्टोज में करना है, फॉरेक्स में करना है, वहाँ कर सकते हैं, ठीक है। कोई स्टूडेंट है, स्टूडेंट है, आपके पास कम कैपिटल है, आपके पास टाइम है, आप ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि पास, आपके पास कम कैपिटल है तो आपके लिए एक एडवांटेज है कि आप अभी लर्निंग फेज में आप सीख सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें ट्राई कर सकते हैं। स्टूडेंट के लिए एक चीज़ फ़ायदेमंद चीज़ है, ठीक है। सेकंड ये होगा कि जो स्टूडेंट भी नहीं है और जो जॉब भी नहीं कर रहा है, इसका मतलब जिसके पास पैसे ही नहीं है, तो भाई ऐसे लोगों के लिए ट्रेडिंग करना ही रिस्की है, मैं आपको बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि आपके पास मेंटल स्टेबिलिटी नहीं है, आपको पहले एक इनकम सोर्स लाने की ज़रूरत है। जब तक आपके पास पीछे से पैसे नहीं आएंगे ना, आप ट्रेडिंग में डाल नहीं सकते यार, क्योंकि ट्रेडिंग में डालोगे पैसे आप गंवाने ही वाले हो। कितना भी पैसे लेकर आओ आप, एक हज़ार लाओ, एक लाख लाओ, एक करोड़ लेकर आओ, अगर आप ट्रेडिंग में आओगे स्टार्टिंग में आप लॉस ही करने वाले हो ना, आपको लॉस ही होगा। इसलिए अगर कोई जॉब नहीं कर रहा है, जो के पास अर्निंग सोर्स नहीं है, वो बोलता है मैं ट्रेडिंग करूंगा, तो भाई पहले एक इनकम सोर्स लेकर आओ, ठीक है। उसके बाद किस, क्या हमको इंडियन में करना चाहिए, फॉरेक्स में करना चाहिए? एक ही वीडियो में सब क्वेश्चंस मैं बता दे रहा हूँ, इंडियन में करना चाहिए, फॉरेक्स में करना चाहिए, इसका भी सीधा सा आंसर है। अगर आपको इंडियन मार्केट में करने का टाइम है, अलाउ करता है आपका टाइम, आपका शेड्यूल, कर सकते हैं। अगर आपको हाई रिटर्न का एक्सपेक्टेशन है, आप फॉरेक्स मार्केट में कर सकते हैं। फॉरेक्स मार्केट में बहुत ज़्यादा हाई रिटर्न पॉसिबल है, लेकिन ठीक है भाई थोड़ा इलीगल है, लीगल नहीं है इंडिया में, लेकिन ठीक है यार, हर आदमी कर रहे हैं, कुछ ना कुछ लूपहोल्स होते हैं हर चीज़ के करने के, लूपहोल्स हैं, उनका इस्तेमाल करिए। लोग कर ही रहे हैं, ऐसा नहीं है, उसको करके बहुत सारे बिलियनर बन चुके हैं, इंडिया से भी बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। बिलियनर तो ज़्यादा हो गया, लेकिन करोड़पति बन चुके हैं, ठीक है, इंडिया से करके। तो आप भी कर सकते हैं फॉरेक्स मार्केट में, ऐसा सच कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि लोग कर रहे हैं।
उसमें रेगुलरली पे आउट्स लेके आप अपने अकाउंट में डाल सकते हैं भाई, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद कई लोग ऑप्शंस बाइंग में ट्राई करते रह जाते हैं बहुत टाइम तक, है ना। ऑप्शंस बाइंग में यार देखो हमारे फेवर में नहीं होता ऑप्शंस बाइंग, फर्स्ट थिंग ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। लॉन्ग टर्म में अगर देखें तो ऑप्शंस बाइंग एक ट्रेडर के फेवर में नहीं होता है। तो अगर आपके पास इतना अच्छा टेक्निकल्स है, अगर आपको चार्ट रीडिंग आती है, तो आप, क्योंकि इसमें ऑप्शंस में थीटा वगैरह टाइम डिके दुनियादारी ऑप्शंस गीक्स आ जाते हैं जिसकी वजह से लॉसेस होता है, तो आप ऐसा चीज़ ट्राई कर सकते हैं जिसमें ऑप्शन गीक्स नहीं है, जैसे कि फ्यूचर्स में, ठीक है, या फिर स्विंग ट्रेडिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। कैश में लिमिटेड, अ, प्रॉफिट होगा तो आप फ्यूचर्स मार्केट में जा सकते हैं, सॉरी forex मार्केट में, क्रिप्टो मार्केट में, क्योंकि वहाँ पर भी आपका अगर प्राइस रीडिंग आपकी अच्छी है वहाँ आप अच्छा खासा काम कर सकते हैं, अच्छे खासे प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। क्या करना चाहिए, किस टाइप ऑफ ट्रेडिंग करना चाहिए, I guess मैंने इसका आपको आंसर दे दिया है। क्या इंडियन करना चाहिए, forex करना चाहिए? forex कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपको इंडियन में भी लॉस हो रहा है ना ऑप्शंस बाइंग में, अगर प्राइस अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी है आप forex में प्रॉफिट कर जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं ऑप्शन सेलिंग का। कई लोग पूछते हैं भाई क्या हमको ऑप्शन सेलिंग करना चाहिए, जिसके पास बहुत कम कैपिटल, 1 लाख 2 लाख रुपए लेकर आ रहे हैं, वो लोग बोलते हैं ऑप्शन सेलिंग करें क्या। और एज अ बिगनर मैं तो बोलूँगा कि आपको हर प्रकार का ट्रेडिंग स्टाइल को ट्राई करके देख लेना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम नहीं कि आपकी पर्सनालिटी पे क्या सूट करने वाले हैं, ठीक है यार। कई लोग को होता है जो अच्छा खासा टेंशन एब्जॉर्ब कर सकते हैं तो ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं। कई लोग को होता है कि जो बहुत छोटे छोटे प्रॉफिट से सेटिस्फाई होते हैं, सबकी अपनी अलग पर्सनालिटी होती है, ठीक है, वो ऑप्शन सेलिंग ट्राई कर सकते हैं। किसी के पास कम कैपिटल है, कम कैपिटल से आप ऑप्शंस सेलिंग से तो ज़्यादा पैसे बना ही नहीं सकते, इस बात को रियलिटी चेक जान लीजिए। ऑप्शन सेलिंग अगर आप कर रहे हैं, आपके पास 1 लाख है, हेजिंग वेजिंग करके थोड़ा मोड़ा आप यूज़ कर सकते हैं, 2 लाख है, 3 लाख है, आप ऑप्शन सेलिंग के जरिए पैसे ज़्यादा नहीं बना सकते, बहुत लिमिटेड पैसे बनेंगे। लेकिन मेरा ये सजेशन रहेगा भाई आपको हर प्रकार की ट्रेडिंग को ट्राई करना चाहिए पहले, चाहे वो फ्यूचर्स हो, चाहे ऑप्शंस बाइंग हो, सेलिंग हो, स्विंग ट्रेडिंग हो, पोजिशनल हो, forex हो, क्रिप्टो हो, हर प्रकार के मार्केट को ट्राई करिए। सब में आपको कुछ ना कुछ, अ, कुछ रिजल्ट मिलेगा भाई, अच्छा मिल सकता है, बुरा मिल सकता है, कुछ ना कुछ रिजल्ट मिलेगा। सबको एनालाइज करिए, फाइनली देखिए कि आपको किस में सबसे ज़्यादा पीस ऑफ माइंड है, ठीक है। <clears throat> क्योंकि जब तक आप एकदम पीसफुली काम नहीं करेंगे आप अच्छा करियर नहीं बना सकते ट्रेडिंग में। इसलिए हर चीज़ ट्राई करिए, ट्राई करने के बाद देखिए भाई आपको किस स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग में, किस इंस्ट्रूमेंट में, किस मार्केट में ज़्यादा मेंटल पीस मिल रहा है, ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, आप किस में ज़्यादा हैप्पी हैं, एंड उसको ही चूज़ कर लिए। ये एक दिन में कोई बोल देगा कि आप ये करिए, उससे डिसाइड नहीं होता है। जब तक आप हर चीज़ को ट्राई नहीं करेंगे, उसका रिजल्ट नहीं देखेंगे, आपको समझ नहीं आएगी आपको क्या करना है। I hope इस वीडियो में जो भी मैं बताना चाह रहा था कि किस मार्केट में ट्रेड करें, कौन से इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करें, किस टाइम फ्रेम पे करें, ये काफ़ी हद तक क्लियर हो गई होगी। डिपेंड करता है आपका रूटीन कैसा है, आपका शेड्यूल कैसा है, आपके पास पैसे कितने हैं, एंड आप कितना डेस्परेट हैं। इन सब चीज़ों से डिपेंड करता है कि आपका फाइनली जो आपका किस इंस्ट्रूमेंट पे आप काम करेंगे, या फिर किस मार्केट में काम करेंगे, किस टाइम फ्रेम पे काम करेंगे और कैसे ट्रेडर बनेंगे। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्प की होगी। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके बताइए किस वीडियो पे आपको, किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। Bye bye.